स्वागत है उन सभी इस्टेयन का जो हर दिन कुछ नया सिखना चाहते हैं अपनी लाइफ में कुछ अलग करना चाहते हैं तो आज हम जानेंगे जारखन पॉलिटेक्निक के बीवी आई क्वेस्चन के बारे में जी हां आज हम बीवी आई क्वेस्चन करने वाले हैं यानि कि बेरी बेरी इम्पोर्टेंट क्वेस्चन जो की आपका जो है वो एक्साम के परपस से जी हां अगर आप जारखन पॉलिटेक्निक के इक्वी इस बार दे रहे हो तो आपके लिए जो है यह एक वेस्चन बहुत ही बेनिफिट होने वाला है और मैं आपको बता दू कि प्रक question जो है वो आपका exam में पूछा जाज सकता है प्रकास के प्रावर्तन तथा अपरावर्तन chapter से तो मैं आपको बता दूँ कि हमने जो question त्यार किये हैं वो question बहुत ही important होने वाले और यहां से कम से कम आपका जो है वो 5-10 question fix इस chapter से जो है वो आपका पूछा जाएगा प्रकास के प्रावर्तन तथा प्रावर्तन से पहला question है कि सोर भटी में किस दरपन का यूज किया जाता है तो अगर आप answer जानते हो तो comment box में बता देना कि मैं जो है answer पहले से जानता था नहीं जानते हो तो यहां पे सीख लो इसका जो सही answer है वो है अवतल दरपन question number 2 में पूछा गया है दाड़ी बनाने में किस दरपन का यूज किया जाता है तो जो सही अंसर है समतल और अवतल दरपन दरपन क्या होता है तो दरपन है जो है वो मिरर होता है जिसे की हम आईना बोलते हैं आसान भासा में जब भी आप सेलून में जाते होगे तो आप देखते होगे कि वहाँ पे जो दरपन लगा होता आपके सामने आइना जो लगा होता वो जो आइने का यूज किया जाता उसका नाम होता समतल या आउतल दरपन का जो है वो यूज किया जाता है मिरर का अब बात क कर लेहते की निर्वात मेंप्रकास की चाल कितनी होतی है उससे पहले जान लेते हैं की निर्वात थिक आते में अगर प्रकास की बात करें यानिका थिसों 올 तो वहाँ पे जो प्रकास की चाल होती है, वो होती है, 3 into 10 the power 8 meter per second, जी हाँ, एक second में जो है, वो 3 into 10 the power 8 meter जो है, वो प्रकास जो है, वो distance ते कर लेती है, अब बात कर लेते हैं, question number 4 की, question number 4 में आपको जो है, वो पूछा गया है, आपसे, कि छहरा देखने के लिए समान तक किस दरपन का उपयोग किया जाता है, तो अभी कुछ दिर पहले हमने इसी तरह के question को देखा था, कि दाड़ी बनाने के लिए कौन सा दरपन का यूज किया जाता है, तो वहाँ पे समतल और आउतल था, तो यहाँ पे जो हम लोग घर में जो आईना होता है, जो mirror होता है, जिसम आप बाइक चलाते हो, तो पीछे देखने के लिए आपके accelerator के, आपके right hand और left hand के side में दो mirror लगे होते हैं, छोटे छोटे जी हाँ, उस mirror में कौन सा दरपन का यूज किया जाता है, तो उसमें जो किया जाता है, वह उत्तल दरपन किया जाता है, और उत्तल दरपन की प्राक चलाते समय, बहुत बड़ा द्रिस से देख पाते हैं, अब बात कर लेते हैं, वहानों के अग्रे द्रिप में किस दरपन का यूज किया जाता है, वहानों के अग्रे द्रिप में, ठीक ना, जब और question number 7 की और बढ़ते हैं, question number 7 में पूछा गया है, जब आपतन कौन 30 डिग प्रावर्तन कौन कितना होता है, तो प्रावर्तन कौन भी 30 डिग्री होगा, क्यों होगा, तो आपने पढ़ा होगा, प्रावर्तन के चैप्टर 10 चैप्टर में, कि आपतन कौन जो होता है, वो प्रावर्तन कौन के जो है, वो इकवल होता, यानि कि ब्राबर होता है, इसलि जयां लेंस की टंटलेश्ट्राल होता है ुची कितनी वकर्ता तिरज्यां होती है यहां जो लेंस होता है उसकी कितनी वकर्ता तिर्ज़ाँ होती है, जो इसकी जो बकरता तिर्ज़ा होती है वो दो होती है जी है कि दो बकरता तिर्ज़ाँ होती है lense के आवर्धन का वेंजक लिखे लेंजired का जो आवर्धन का जो formula होता है, वो होता है m equal to b by u question number 10 में आप देख सकते हो यहाँ पे पूछा गया लेंस के आवर्धन का वेंजग लिखे तो इसका जो आवर्धन होता है वो होता है M equal to B by U question number 11 में पूछा गया है पारदर्सी माध्यम के दो उधारंदे अब बात कर लेते हैं पारदर्सी किसे कहा जाता है पारदर्सी जिससे कि सूर्य की किरने इस और से उस और पार हो सके तो आपने देखा होगा कि काच से जो है वो सूर्य की किरने इस और से उस और हो जाती है पहला काज दूसरा पानी पानी में भी आपने देखा होगा कि जब किरने पानी में पढ़ती है तो पानी से गुजरते हुए जो है वो नीचे जमीन तक चल जाती है आपने कभी कभी कुआ या तालाब में भी ऐसा देखा होगा अब बात कर लेते हैं question number 12 की इसमें पूछा गया viral माधियम से संग माधियम में जाते समय प्रकास की किरन किस और जो है वो मुड़ती है तो वो जो है वो अभी लंब की और मुड़ जाती है जब भी प्रकास की किरन viral माधियम से संग माधियम में जाती है तो वो अभी लंब की और मुड़ जाती है किसी लेंस की छमता पी उसकी फोकस एप में क्या संबंद होता है जी आप छमता पी और फोकस एप में क्या संबंद होता है तो पी इकवल टू वन बाई एफ इसका जो है वो फार्मूला होता और यही संबंद जो है यह होता है लेंस के पी और फोकस दूर फोकस दूरी एफ और वकरता तिर्जिया आर में क्या संबंद होती है तो यह जो है वह आधी होती है इसलिए एफ इकॉल टू आरवाइट टू हो जाता है अब बात कर लें तो क्वेस्चन नमबर 15 की इसमें पुछा गया एक गुलिये दरपन की वकरता तिर्जिया 20 सेंटीमी भी अप्लाइग कर सकते हो एफ इकॉल टू आरवाइट टू अब बात कर लेते हैं दरपन सुत्र के बारे में दरपन सुत्र क्या होता यह बहुत ही इंपॉटेंट होने होला आपके एक्जाम से दरपन सुत्र और लेंस सुत्र दोनों ही इसलिए मैंने इन्हें इस क्वेस् की तो लेंज का जो सुत्र होता वो सिर्फ प्लस के जगह पे माइनस आपका हो जागा बागी दोनों में सेम ही होता इसका फॉर्मूला बस आपको प्लस के जगह पे माइनस यूज्ज करना है क्या आगे बढ़ते हैं बात करते हैं question number 18 की इसमें पूछा गया गोलिये दर्पन कितने परकार के होते हैं जियां दर्पन जो होते हैं गोलिये दर्पन वो कितने परकार के होते हैं तो आप जो है वो जानते होगे गोलिये दर्पन कितने परकार के होते हैं तो जो गोलिये दर्पन होते हैं दो परकार के होते हैं पहला अवतल दर्पन दूसरा उतल दर्पन जी हां आपको ये क्वेश्चन रट लेना है को लिए दर्पन कितने परकार के होते हैं तो दो परकार के होते हैं पहला उतल दर्पन दूसरा उतल दर्पन जब किसी वस्तू को अवतल दर्पन के सामने सी पर जाता है तो तो कहां बनता है तो परती बीम कहां बनता है अगर किसी वस्तु को सी पर रखा जाए तो परती बीम कहां बनेगी तो परती बीम जो है वो भी सी पर ही बनेगी Side Mirror के रूप में वानों में किस दर्पन का यूज किया जाता ह अभी अभी कुछ दिर पहले इस question को हमने किया था question number अगर हम बात करें तो ये जो है आपको हमने अभी कुछ दिर पहले जो है question number 5 में same question को घुमा फिरा के पूछा गया question number 20 में आप देख सकते हो कि किस दर्पन का यूज जो है वो किया जाता है साइड मिरर के रूप में जी हां तो साइड मिरर में जो दर्पन का यूज किया जाता है उस दर्पन का नाम है उस दर्पन का नाम है आपका उत्तल दर्पन जी हां उत्तल दरपन का भी जो है वो side mirror में वहनों में यूज किया जाता है side mirror के रूप में वहनों में किस दरपन का यूज किया जाता है तो वो उत्तल दरपन का यूज किया जाता है और ये जो सारे question त्यार किये गए वो मेरे द्वारा त्यार किया गिया है यानि कि आनंदराज के द्वारा और आप सभी से हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट हैगी अगर आप हमारे चैनल में नहीं हो तो प्लीज आप आनंदराज मोटिवेशनल चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को और पर प्रेस कर दे ताकि हर एक नोटिफिकेशन सब्सक्राइब तक लिए जाइए अमेट करता हूं वीडियो को पसंद आई होगी अगर वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज वीडियो को इक लाइक छरूर कर दीजिएगा मिलेंगे अब कि वीडियो में तते के लिए जहिंदоме मातर्षे झाल झाल